Hello and welcome to your favourite channel Braino Solution. देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में ये कह रहे हैं कि एक एपी है जिसका थर्ड टर्म फोर है और नाइन्थ टर्म माइनस एट है, ठीक है। तो तुमको निकालना है कि कौन सा टर्म उसका ज़ीरो होगा, ठीक है। क्लियर है बच्चों? तो देखो यहाँ पर ये कह रहे हैं थर्ड टर्म उसका फोर है, तो मैं ए थ्री को कैसे लिख सकती हूँ? ए प्लस फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? A N is equal to A plus N minus one D, ये तुम्हारा फॉर्मूला होता है। तो देखो बच्चों, मैं ए थ्री को क्या लिख सकती हूँ इस फॉर्मूले के according? A plus N minus one मतलब थ्री माइनस वन, ये हो जाएगा टू डी, ठीक। ये है तुम्हारा फोर के इक्वल, ठीक है। और ये कह रहे हैं जो तुम्हारा नाइन्थ टर्म है मतलब ए थ्री है, ए नाइन है सॉरी, उसको मैं क्या लिख सकती हूँ? ए नाइन को लिख सकती हूँ ए प्लस एट डी, है ना। नाइन माइनस वन एट हो जाएगा, एट डी ये किसके इक्वल है? माइनस एट के इक्वल है, ठीक। ये कह रहे हैं कौन सा टर्म ज़ीरो है, तो देखो यहाँ से पहले तो तुम डी निकाल सकते हो। कैसे? इसको तुम इक्वेशन वन ले लो, इसको इक्वेशन टू ले लो, ठीक है। तुम क्या करो, सब्ट्रैक्ट करो फर्स्ट को सेकंड में से, सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम टू, ठीक है। तो क्या होगा बच्चों, ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, eight D minus two D, ठीक है। यहाँ पर ये हो जाएगा माइनस एट, ऊपर वाला क्या हो जाएगा माइनस फोर, ये हो जाएगा six D is equal to minus twelve, ठीक है। तो यहाँ से तुम्हारी डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिक्स नीचे आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस टू, ठीक है। क्लियर है? तो डी आ गया तुम्हारे पास माइनस टू। मैं क्या करूँगी, इसको तुम इक्वेशन वन में रख दो, ठीक है। Put this value, put d is equal to minus two in equation one. क्या होगा इक्वेशन वन में रखने से, a plus two into D कितना है minus two, this is equal to four. तो a minus four is equal to four, a की वैल्यू क्या आ जाएगी, इधर ले लो, फोर प्लस फोर is eight, ठीक है। तो एट, ए की वैल्यू आ जाएगी तुम्हारे एट, ठीक। अब ये कह रहे हैं कौन सा टर्म ज़ीरो है तुम्हारा, ठीक। तो यहाँ पर इस वाले फॉर्मूले में रखो, ए एन कह रहे हैं ज़ीरो है, तुम्हें कौन सा टर्म है, एन निकालना है यहाँ पर, ठीक। ए आ गया एट, एन तुमको निकालना है, डी इज माइनस टू, ये इधर ले लो तो ये हो जाएगा minus eight is equal to N minus one into minus two, minus two इधर है, नीचे ले लो तो मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि हम मल्टीप्लिकेशन में है तो यहाँ पर डिवीजन में हो जाएगा, सॉरी, ठीक है। तो ये हो जाएगा माइनस से minus cancel, four is equal to N minus one, N कितना आ जाएगा, फोर प्लस वन इज फाइव. तो यहाँ पे तुम्हारा फिफ्थ टर्म क्या होगी, ज़ीरो होगी, ठीक है। तो you can say fifth term will be zero, ठीक है। क्लियर है? अब आ जाओ तुम इसकी क्वेश्चन नंबर टेन पर।